नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए स्वयं प्रकाश जी की कहानी अशोक और रेनू की असली कहानी। स्वयं प्रकाश जी की अन्य कहानियाँ आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगी, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। उन लोगों की शादी को तीन साल हो चुके थे। पहला साल मित्रों, रिश्तेदारों, रीति रिवाजों, परिवार की झकों, जिदों, परंपराओं और परेशानियों से भरा हुआ था और एक दूसरे के पसंद, आदतों और शरीर से परिचित होने में ही बीत गया। दूसरा साल सिर्फ उन दोनों का रहा। इसमें वे एक दूसरे पर पिछले बचपन की कारगुजारियों से कॉलेज की मज़ेदारियों तक की छीलेदार तानों तान कर उसमें घुसते निकलते रहे और घर गृहस्थी की छोटी मोटी चीज़ें जुगाड़ कर खुश होते रहे। पड़ोसियों, परिचितों की मज़ेदार बातों पर हंसते रहे, प्यार के क्षेत्र में अन्वेषक और प्रयोगशील रहे और मित्रों के गुलगुले बच्चों को गोदी में उछालते रहे। तीसरे साल पति अपने दफ्तर की छोटी मोटी तीस मार खाई पत्नी को बताता रहा और पत्नी उसके स्वेटर, कपड़े, जज्बात और मित्र संभालती रही। अपनी भूतपूर्व सहेलियों को याद करती रही, मीठा मीठा मुस्कुराती रही और पति की परछाई होती रही। पति एक कंपनी में ठीक ठाक सा खूबसूरत होने, माँ बाप का इकलौता होने के अलावा उसका इंजीनियर होना भी इस बात के लिए काफ़ी था कि जो लड़की उसे देखे उस पर मर मिटे। पत्नी ने एमएससी के बाद बीएड की थी। वह काफ़ी चटपटी और चरपरी लड़की रही थी और बेहद बातूनी, खूब और खूब जोर जोर से हंसने वाली। उसकी चपर चपर और छतफाड़ हंसी उसकी माँ को चिंता में डाल देती थी कि रे तेरा क्या बनेगा। पति का नाम अशोक था और पत्नी का रेनू। आज कोई देखे तो यकीन न करे कि ये वही दो चुटियां मटकाती, नाक पर उंगली रखकर हंसती और जमाने भर की चपर चपर में पड़ोसन आंटियों के यहाँ दोपहर से शाम करने वाली रेनू है और यह वही अशोक है जिसकी साबुत सलामत पतलूनें भी इसलिए बेकार हो गई कि पीछे से खुलकर भी तंग हो गई हैं और जिसकी तोंद और ठुड्डी जरा सी हंसी में लहर लहर हिल उठते हैं और जिस पर यदि कोई मरती भी रही होगी तो शुक्र मना रही होगी कि एकदम से नहीं मर गई। एमएससी बीएड की यही योग्यता कि रेनू का को अशोक मिल जाए, भे, भेज रहे हैं स्नेह निमंत्रण। अशोक के पिता ने मानस के राजहंसों को इसलिए बुलाया था कि माँ बाप से सत्रह सौ किलोमीटर दूर अशोक बाबू अपने तीन कमरों के क्वार्टर में रेनू बाई के साथ अकेले रहें, हेरोल्ड रॉबिन्स पढ़ते रहें, बैगन की सब्जी बनाने की फरमाइश करें और ओम की डकार लेकर चुप हो जाएं, त्रिफला की फंकी लगाकर सो जाएं या जेलुसिल कुतरते कुतरते हेराल्ड रॉबिन्स के हो जाएं। अब अक्सर ऐसा ही होता है, बातें खत्म हो गई हैं, लतीफ़े सुनाए जा चुके, पर चर्चा सुख एक निश्चित मात्रा में प्रतिदिन छक ही लिया जाता है। आसपास ना कोई सिनेमाघर है ना बाजार।
बस कंपनी कर्मचारियों की कॉलोनी, एक मंदिर, एक सड़क और एक तार, एक रस आलाप जैसे रात दिन मन करता है कोई तीसरा हो और हरदम हो। इसलिए जब कोई मेहमान घर आकर जाए या ये किसी के घर होकर आए तो दोनों एक दूसरे को कुछ अधिक अच्छे लगने लगते हैं। हल्की सर्दियों के दिन थे, अंधेरा हो चुका था। अशोक और रेनू घूमने जा रहे थे। कॉलोनी के क्वार्टरों के पार तक दोनों चुप चुप, बच्चे घरों में, क्वार्टरों की खिड़कियां बंद, कहीं कोई रेडियो बजता हुआ, सड़क पर सिर्फ जूतों के नीचे चरमराती बजरी की आवाज़, दूर तक ठिठुरती सी खड़ी ट्यूबलाइटें। जैसे वर्षों से दोनों इसी तरह चुपचाप चले जा रहे हैं। देखो बिल्ली, अशोक ने कहा। सड़क के किनारे एक दुबकी बिल्ली बुरा सा मानकर एक तरफ चल दी। हाँ, रेनू ने कहा। फिर दोनों चुप। आगे जाकर एक सुनसान पड़े बागीचे के एक बेंच पर बैठ गए, तीन चार फलांग दूर। आज तुम्हारी नीली कमीज की जेब से एक रसीद निकली, रेनू ने कहा। नीली कमीज? हाँ, धो रही थी, सेल खरीदे थे, टॉर्च के बेकार हैं। फिर चुप। चलें? कुछ देर बाद अशोक ने पूछा। रेनू चुपचाप उठ गई। दोनों चल पड़े। रोज के रास्ते रोज की तरह खामोश। कॉलोनी में एक जगह दो क्वार्टर के बीच कुछ लोगों ने एक बैडमिंटन कोर्ट बना रखा है। शाम के बाद लाइट जलाकर खेलते हैं। कोर्ट खाली था, लाइटें जल रही थी। एक तरफ कुर्सी पर दो रैकेट रखे थे। चिड़िया नेट में अटकी हुई थी। शायद अभी अभी कोई खेलते खेलते चला गया। खेलती हो? अशोक ने पूछा। थोड़ा सा रुककर रेनू ने कहा, चलो। अशोक को यह आशा नहीं थी कि रेनू हाँ कह देगी कि उसे आता भी होगा। अशोक एक रैकेट से हवा में स्विंग मारकर चिड़िया निकालकर उसे रैकेट से आसमान में उछालने लगा। रेनू ने पल्ला लपेटकर कमर में खोसा और बाईं टांग पर की साड़ी को आगे से पेटीकोट समेत जरा सा उठाकर कमर में उड़ास लिया और रैकेट के को झारे की तरह पकड़कर खड़ी हो गई। अशोक ने सर्व किया और बड़े आराम से रेनू को सारे कोर्ट में नचाया, एक ट्रेनर के से अंदाज में। उसने सोचा कि वह भी हल्का फुल्का खेलेगा ताकि रेनू बाद में नर्वस ना हो जाए और खेल कुछ देर जम सके। कुछ देर के वार्म अप के बाद रेनू थोड़ा उत्साह से बोली, शुरू करो। गेम शुरू हो गया। रेनू ने सर्व किया। अशोक ने बैकहैंड एक शानदार अदा के साथ उठाई। रेनू ने ड्रॉप कर दिया। अशोक कवर नहीं कर सका। रेनू का पॉइंट बन गया। अशोक खुश हुआ, जैसे बच्चों का अच्छा खेल देखकर। अच्छा, उसने मन ही मन कहा, तो तुम्हें असली खेल दिखाना पड़ेगा। लेकिन कुछ देर में बाजी पलट गई। रेनू के करारे शॉट अशोक के लिए चैलेंज बन गए। वह पॉइंट पर पॉइंट गंवाता रहा और खिजलाने लगा, पर नहीं, ऐसे नहीं चलेगा। उसने हिम्मत बटोर कर खेलना शुरू किया और एक दो करारे शॉट मारे जो रेनू के बदन पर पड़े। वह उठा नहीं पाई। फिर अशोक ने बैक लाइन पर एक दो प्लेसिंग की, लेकिन अब रेनू भी अशोक को बैक लाइन पर खिलाने लगी और बीच बीच में क्रॉस कोर्ट ड्रॉप मारकर पॉइंट लेने लगी। अशोक संभाले संभाले के गेम हो गया और रेनू जीत गई। अरे वाह, अशोक मुस्कुरा उठा, रेनू भी मुस्कुरा रही थी, दोनों हाँफ रहे थे। रेनू के गोरे माथे पर पसीने की कुछ बूंदें छलछला रही थी, गाल लाल हो रहे थे। एक दो लटे चेहरे पर गिर पड़ी। कोट की तेज रोशनी में हाथ में रैकेट उठाए, बाई टांग पर से साड़ी उठाकर कमर में उड़े से पल्लू कसे मुस्कुराती हाफती रेनू किस कदर उत्तेजक लग रही थी। अशोक एक गेम और प्रपोज करता करता रह गया, फिर हार जाए तो नहीं भाई, अब दम नहीं। तभी लाल साहब आ गए, अशोक के ही एक साथी इंजीनियर, वही जो अभी अभी कोर्ट छोड़कर चले गए थे। लाल साहब इन्हें देखकर खुश हुए, बोले चलिए एक गेम हमारे साथ हो जाए। अशोक ने कहा नहीं मैं अब नहीं, रेनू तुम खेलो। रेनू खेलने लगी। अशोक उसे चीयर अप करता रहा और सोचता रहा कि अमुक शॉट में क्यों नहीं उठा पाया था या अमुक ड्रॉप शॉट कैसे रह गए। लाल साहब तो रोज खेलते थे। अशोक के चाहने के बावजूद रेनू ड्यूस पर हार गई, पर ड्यूस तक तो खींच लाई। दोनों लाल साहब से विदा लेकर चले। रेनू ने अपनी साड़ी नीची कर ली, पल्लू खोलकर लटका लिया और छोटी सी रुमाल से पसीना पोंछ दोनों हाथों से माथों की लटों को पीछे ढकेल दिया। वह इतनी प्रफुल्लित थी कि इतनी अस्त व्यस्तता में भी बहुत दिलकश और तरोताजा लग रही थी। क्या अशोक अपनी हार पर रेनू से खिंचला रहा था या इस बात पर चकित, गर्वित और प्रसन्न था कि रेनू इतना बढ़िया खेलती है, या पूछना चाह रहा था कि क्या रेनू कॉलेज में भी खेलती रही है, या जानना चाह रहा था कि जब इतना अच्छा खेलती है तो इतने दिनों में एक बार भी कहा क्यों नहीं कि बैडमिंटन खेलना चाहती है। उधर से तो अक्सर घूमने आते हैं और कई बार कोर्ट खाली भी रहता है। क्या अशोक रेनू के लिए एक बढ़िया सा रैकेट नहीं मंगा देता? आप क्या सोचते हैं, क्या सोच रहा है अशोक? लेकिन नहीं, अशोक इनमें से तो कुछ भी नहीं सोच रहा था। रिकॉर्ड की खराब सुई की तरह उसका दिमाग एक ही जगह अटका हुआ था, पिंडली। रेनू की पिंडली। जब वह खेल रही थी और बाई टांग पर से साड़ी उठाकर उसने कमर में उड़ेस ली थी, गोरी पुष्ट उत्तेजक मादक सुडौल, पागल कर देने वाली, ललचाकर तड़पा देने वाली। क्या अशोक ने इसे पहले कभी नहीं देखा? फिर माथे पर झुकती लटें, फिर माथे पर छलछलाई पसीने की बूंदें, तपे हुए गाल, भर भर प्यार किया उसने उस रात। लेकिन वह कहाँ थी? वह बैडमिंटन कोर्ट में हाफती श्रम क्लांत रूप सी लड़की कहाँ थी? यह श्रीहीन निढाल थकी उत्ताप शून्य देह क्या वही है? अशोक को लगा हो ना हो अनजाने में वह जरूर कोई ना कोई अपराध करता रहा है रेनू के प्रति। उसकी प्रफुल्लता चंचलता को चूने की मानिंद सोखता रहा है अब तक लगातार। पीला पड़ते चुपचाप देखता रहा है एक चटक गुलाबी पंखुड़ी को निरंतर मरते हुए। रेनू सो गई, अशोक जागता रहा। लेकिन क्या उसने कभी किसी भी कारण रेनू को आहत किया? कोई भी ऐसा प्रसंग याद नहीं आता जब वे असहमत होकर असहमत ही रहे हों। और हुआ भी वही जो अशोक ने चाहा, वह अपनी इच्छा उसने रेनू पर थोपी हो, या रेनू की कोई भी फरमाइश यथाशक्ति पूरी न की हो, या रेनू की कभी शिकायत का मौका दिया हो, या रेनू ने उसे असंतुष्ट और उबी हुई लगी हो।
क्या रेनू उससे डरती है? अशोक के लिए लेटे रहना मुश्किल हो गया। मुंह में जेलुसिल डालकर बाहर आ गया। दरवाजा खोलकर बागीचे में एकदम ठंड लगी। अच्छा लगा। मोगरे की खुशबू से रात महक रही थी। मोगरा अशोक ने अपने हाथों से लगाया है। रेनू मोगरे के फूलों का गजरा बनाकर लगाती है कभी कभी। अशोक को गजरे वाली स्त्रियां बहुत अच्छी लगती हैं। अशोक टहलने लगा। नहीं, शायद रेनू उससे डरती भी है। क्यों? वह डरावना और गुस्सेल है क्या? क्या वह गुमसुम और आज्ञाकारी जी पत्नी चाहता था? क्या वह सहचरी नहीं, दासी चाहता था? नहीं, सौ बार नहीं। लेकिन फिर उसने देखा क्यों नहीं कि घर में क्या हो रहा है, रेनू को क्या हो रहा है? यदि वह मुरझा भी नहीं रही तो विकसित क्यों नहीं हो रही? पर क्या सचमुच उसे पति के साथ साथ अभिभावक भी होना चाहिए था? क्यों? इन नए सवालों ने अशोक को परेशान कर दिया, उसकी हालत खराब कर दी। वह जेलुसिल एक साथ चबा गया। उसकी इच्छा हुई कि इसी समय रेनू को झिझोड़ कर उठाए और उससे पूछे, लेकिन क्या पूछे? वापस आकर लेट गया। हेरोल्ड रॉबिन्स उठा ली। चौथे अध्याय में एक खून, दो मोहब्बतें, एक दगा और एक शादी हो चुकी है। पांचवें अध्याय में नायक को याद आता है कि जब जब वह रेनू के साथ ससुराल गया है, रेनू उसे अधिक उत्साह से भरी हुई लगी है और फिर भी हर बार उसकी पहले की सहेलियों ने उसे टोका है, तू तो बिल्कुल बदल गई, और रेनू निशब्द मुस्कुरा रह गई। इस जरा सी औरताना टिप्पणी और इसकी प्रतिक्रिया का आशय अशोक कभी नहीं समझा। उसे यह भी याद नहीं आया कि जब जब वह रेनू के साथ ससुराल गया है, सास उसे हर समय कुछ भयभीत लगी। ससुर आप आप करते हैं, लीजिए बैठिए ऐसा कहते हैं। वह क्या खाएगा, कैसे पानी से नहाएगा, खाने के बाद पान तो नहीं खाएगा, आदि आदि बातें सास ने सीधे उससे नहीं, रेनू से पूछी हैं फुसफुसाहट वाले अंदाज में। उसके वहां रहते सास ससुर और रेनू के बीच खुसुर पुसुर वाला अंदाज ही बना रहता है, जैसे अभी वह वहां लड़की देखने आया हो, जैसे वह अभी भी लड़की को रिजेक्ट कर सकता है। क्यों वह घुल मिलकर परिवार का ही एक सदस्य क्यों नहीं हो गया? वह की कौन सी अदृश्य दीवारें हैं जो उसके चारों तरफ घिर जाती हैं? कौन खड़ा करता है उन्हें? रेनू चुलबुली और बातूनी थी और यह चुलबुलापन और बातूनीपन शादी के बाद भी गाहे बगाहे दिखाई दिया। तो हमेशा रेनू ऐसे ही क्यों नहीं रहती? एक छोटा सा बैडमिंटन का गेम कितनी सारी बातें कुरेद गया। अब सुलझाते जाओ, सिरा मिल जाए तो रहना आराम से। अशोक को ध्यान आया कि वह कितनी बेतकल्लुफी से बैगन की सब्जी की फरमाइश कर देता है। क्या अपने घर में भी तकल्लुफ करे? जब रेनू आई थी तो बैगन छूती भी नहीं थी, पर अब खाने लगी। क्यों खाने लगी? और एक बार बड़ी मेहनत से उसने अपने पीहर की कोई चीज़ बनाई थी, पनौछा या अंगोछा या ऐसा ही कुछ। अशोक को नहीं पसंद आई। क्या घर में वह झूठी प्रशंसा करता? पर उसने झूठी प्रशंसा नहीं की और वह चीज़ रेनू ने फिर कभी नहीं बनाई। पनौछा की क्या? अशोक का दिमाग खराब हो गया। क्या बकवास है ये, क्या हो रहा है, कैसे फंस गया वह? क्या यह लड़की लड़ नहीं सकती? अपनी बात जोड़ देकर नहीं कह सकती? अपने घर में अपनी मर्जी नहीं चला सकती?
घर की मालकिन कौन है वो कि मैं अशोक की मूर्खताओं पर खुलकर हंस नहीं सकती। यह पढ़ी लिखी लड़कियां कहाँ से पढ़ी लिखी हैं? यह क्यों दासी बनने पर उतारू हैं? नारी क्यों चाहे कि पुरुष प्रधानता से मुक्ति भी उसे एक पुरुष ही दिलाएगा। खैर छोड़ो नारी वारी, रेनू क्या चाहती है? जेलोसिल बंद, हेराल्ड रबिस बंद, खिड़की बंद, बिजली बंद। वह कितनी कोमल सी, छरहरी सी, गोरी भक एक बच्ची जिसका नाम रेनू है, घुटनों में पैर घुसेड़े सो रही है, एकदम मासूम। क्या अशोक उसके पैर सीधे करेगा? अशोक ने यथासंभव दोषी रखा है रेनू को। कभी कभी अपने अंडरवियर बनियान उसे नहीं धोने दिए उसने, सिर या पैर नहीं दबाने दिया, जूतों पर पॉलिश नहीं करने दी, खड़े रहने या पैताने पर बैठने को नहीं कहा, मित्रों के सामने भीतर जाने का इशारा नहीं किया। रेनू ने कपड़े धोए तो उसने निचोड़कर फैला दिए, सब्जी वब्जी कटवा दी, छोटे मोटे बर्तन भी धो दिए। बीमारी में कोई काम नहीं करने दिया। थक कर आए तो हल्का फुल्का खा कर सोए रहने की सलाह दी। सहेलियों को हमेशा पत्र लिखने की ताकीद दी। ससुराल के किसी संबंधी के बारे में बुरी बात नहीं कही, कभी उसकी किसी कमजोरी का मजाक नहीं कर उड़ाया। आगे होकर कपड़े गहने उपहार लाता रहा, लेकिन व्रत उपवास भी नहीं करने दिए। मंदिर जाकर माथा कभी नहीं झुकाया, तस्वीरों के आगे दिया घुमाकर घंटी नहीं बजाने दी, पंडित को हाथ नहीं दिखाया, भिखारी को भीख नहीं देने दी, करवा चौथ पर पैर नहीं छूने दिए, शगुन विचार नहीं किया, बर्थडे पर केक नहीं बनाने दिया, काटने दिया, और बच्चे के मामले में जल्दबाजी नहीं की और सोचा कि दोनों सुखी और संतुष्ट हैं। और अभी अचानक एक दिन पता चला शायद नहीं। क्यों, क्या चाहती है रेनू? समानता नहीं चाहती, मुक्ति और विस्तार नहीं चाहती, बंधुत्व नहीं चाहती, फिर क्या चाहती है? सुरक्षा, समृद्धि, प्रजनन। एकदम औरत ही है क्या? शायद वह सोचती है कि मैं अब भी उसे तलाक दे सकता हूँ, या अब भी उससे उबकर किसी और से प्यार करने लग सकता हूँ, या बच्चा होने के बाद फिर से मैं ऐसा नहीं कर सकता। फिर वह सुरक्षित है, या हो सकता है उसकी माँ या शादीशुदा सहेलियां या आंटियों में से किसी ने यह बात उसके मन में भरी होगी, या पड़ोसियों, स्वजनों, संबंधियों, परिचितों की निरंतर जिज्ञासा से वह दुखी हो जाती होगी, या स्कूल कॉलेज में भाषण देने आई किसी बेवकूफ़ लेखिका ने कह दिया होगा कि नारी जीवन की चरम सार्थकता माँ बनने में है। ओ my God, उसे अपनी या मेरी प्रजनन क्षमता में संदेह हो चला होगा। अशोक क्या करेगा? वह रेनू के माँ और दासी बन जाने पर छुट्टी पालेगा या कुछ ऐसा करेगा जिससे रेनू एक सार्थक जीवन की दिशा में प्रवृत्त हो सके? तो क्या ऐसा? यहीं से अशोक और रेनू की असली कहानी शुरू होती है।